आप देख रहे है धर्म शिक्षा आईए जानते है आज का राशीफल आप द्वादसिति आरंभ हो जाएगी नक्षत्र आज का उत्तर भादरबता रहने वाला है सामके पांच बचकर तैईश में तक द्धुपांथ रहे वती नक्षत्र आरंभ हो जाएगा वत्योहर में आज हरी प्रबोधनी एकादसी का वुरत रहने वाला इसे देव उठनी ए वीडियो में हम जानने वाले कौल 12 रासियों का आज का रासिफल का राहसी फल साथ हम जाने हैसका सुप समय असुप समय देशासुल शूप खादे रासी उसर क्या खाद पुदा सभरेगा कौन सा रंग आख लएगा लगी नमर क्या रहेगा रासी विडियो में हमारे साथ ताकि आपको संपूर्ण रासिफल की जानकारी होपा है, रासिफल का वीडियो पसंद आए जानकारी अच्छे लगे, तो सब्सक्राइब करें, साथ इक कमेंट बॉक्स में, जह माता दे जो लिक है, विटों आज के बारा रासिफल आपको बताना आराब करो, उससे पहले मेर्स रासि में चंद्रमा राहू के साथ मीन रासि में विराजित रहेंगे, तो इनी से वीडियो ग्रहों का मिलाद दाहाल आज के रासिफल में जानेंगे, तो आईए बात करेंगे पहली रासि मेर्स रासिफल की मेश रासी में चंद्रमा आज 12 हुए स्थान में वीराजित हैं जिसके फ्लस रूप आज आप किराए के मकान में अगर रह रहें तो मकान मालिक के साथ आपके समंध बिगर सकते हैं तो यहां पर आपको साभानी निश्ची तोर पर रखनी चाहिए आज आपको संतान के तरफ से खुसी हो सकती है परिवार में साकारात्मक वातावरन इसकान बनेगा किसी पुरानी समस्या का अंदवी संभव है आपके आत्मिस्वास में कमी आ सकती है साथ ही अपने वाणी पे नियंतन रखें क्योंकि आज आपके लराई जहरे के योग भी बन रहे हैं ओफिस में आपके सिनियर आपको किसी काम को लेकर आज उकसा सकते हैं धैरी से काम ले या एक सोची समझी साजिस भी आपके खिलाब हो सकती है बात केंगे व्यापार और धनकी तो आज आपको व्यापार में हानी का सामना करना पर सकता है अगर आप किसी के साथ पार्टनर्सीप पर व्यापार करते हैं तो उनके साथ मिलकर आप अपने व्यापार को लाब में ले जा सकते हैं अगर अच्छी योद्ना बनाएंगे और उस पर अमल भी करेंगे तो आप अपने हानी को लाब में बदल सकते हैं विद्यार्थी की बातकर विद्यार्थियों का मन चंचल रहेगा पढ़ाई के लावा अन्य चीजों में समय बरबाद ना करें अपने पढ़ाई पर ध्यान लगावें सिक्छा के छेत में विद्यार्थियों का दिक्कत का सामना करना पर सकता है स्वास्त की बातकर आज आपका मन असांत रहेगा मेडिटेशन करना आपके लिए लाबदायक सी धो सकता है जो जातक हाई बलड प्रेसर, डाइबिटीज या दिल के रोगी है उन्हें अपना ध्यान विशेस तोरब रखना चाहिए प्रेम समंध की बातकर प्रेम समंधों के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है जीवन साथी को कम समय दे पाएंगे उन्हें समय देने का प्रयास करें उनकी भावनाओं की कदर करें इससे आपके प्रेम समंधों में मिठा सुत्पन होगी प्यार के जहार करने के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है आज के दूद या दूद से बनीवे चीयां खाएंगे आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग नीलारंग लगी नमर चार रहेगा बात करेंगे वरिषासी की वरिषासी में चंत्रमाथ 11. स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब जो मेहनत आपने प्ने बीते दिनों में किया है उसका फल आपको अब मिलेगा जिसके कारण आपके आत्मिस्वास में वर्धी होगी आज आप कोई भी नया कारी करने के लिए पेरीद भी रहेंगे और इस नए कारी में आपको सफलता भी मिलेगी नए लोगों से मिलना और दोस्ती होना संभव है आपको आज कुछ पारिवारिक समस्या का सामना भी करना पर सकता है लेकिन अगर आप अपनी बुद्धी का इस्तेमाल करेंगे तो पारिवारिक समस्या सुधारने में भी आपको सफलता मिलेगी आज आपके धहरियों में कमी आ सकती है जिसके कार्ण आपके कारी पने विवी बिगर सकते हैं तो अपने धहरी पर नियंतन रखें व्यापार और धन की बात के आज आप अपने बात करने की चमता और काम करने की चमता से अपने व्यापार में विर्धी कर पाएंगे आपकी आए में बढ़ोदरी भी होगी जो जातक नोकरी कर रहे हैं उनके सीनियर अधिकारी उनसे परसन न रहेंगे आज किसी को कर्ज देने से बिलकुल बचें अगर कोई बहुत जोरतमन व्यक्ति ना हो तो उसे पैसे का उधार ना दें क्योंकि ऐसे पैसे आपके डूब सकते हैं विद्यार्थी की बात करें विद्यार्थियों के लिए आज के नच्छा रहने वाला है आज आप अपने पढ़ाई के लिए अनकूल इस्तिति का अनभव करेंगे तो ऐसी स्तिति का लाब उठावें ज़्यार्थी की बात करें चोटी चोटी बातों को लेकर आप अपने जीवन साथी साज उलत सकते हैं एक दूसरे से वाद विवाद की इस्तिति उत्पन हो सकती है लेकिन यह सब होने के बाब जूद आपके रिष्ते मधूर बने रहेंगे जीवन साथी या प्रेमी पेमी का के साथ समय बिताएं इससे आपके प्रेम समन्द अच्छे बनेंगे आज किन चांदी के बरतन में खीर खाएंगे तब के लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबन हरारंग लगी नमर तीन हने वाला है बात करेंगे मिथुन रासी की मिथुन रासी मचंदरमा दस्वें अस्थान में विराजित है जिसके प्रसुप आज आपके काड़ी छेतर में आपको समान की प्राप्ती होगी आप जो भी काम करते हैं उसमें आपको प्रोथ सहन मिल सकता है आपके प्रतिद्धियों को प्रास्त करने में आपको सफलता की प्राप्ती होगी आपके घर के काड़ीयों में आज आप व्यास्त रह सकते हैं भगवान के प्रति आपकी आस्था बढ़ेगी लेकिन संतान के तरब से थोड़ी चिंत आपको अज रह सकती है तो अपने संतान का ध्यान रखें आज घर में कलह का माहौल भी बन सकता है आज आप आत्मिस्वास से भरपूर रहेंगे परन्तु पिदा के स्वास्ते से थोड़ चिंतित भी रहेंगे व्यापार औधन की बातकित आज आप में आत्मिस्वास भरपूर होने के कारण आप मानसिक तोर पर मजबूत नजराएंगे जिसका फाइदा आपको भी व्यापार में मिलेगा जुआ तक नोकरी कर रहें उन्हें अपने सहकर्मियों से चुनोती मिल सकती है आज आपके खर्चे भी ज़्यादा हो सकते हैं तो अपने फिजूल खर्चों पे नियंतन जोर रखें विद्यार्थी की बातकित आज आपके मित्र आपका ध्यान पढ़ाई से भटका सकते हैं मुआल फोन में ज़्यादा समय बरबात ना करें अपने पढ़ाई पर ध्यान दे स्वास्ते की बातकित आज आपको अपने स्वास्ते के परती सजेत रहना चाहिए कोई पुराने विमारी आपको आज परिसान कर सकती है कुछ जातकों को जोरों का दर्द परिसान कर सकता है तो हलका व्यायाम करना आपके लिए अतियुत्तम रहेगा प्रेम समंध की बात करें प्रेम समंधों के लिए आज की अच्छा रहने वाला है जीवनसाथी के साथ आज आप समय बिता पाएंगे साथ ही आप यहाँ भी जान पाएंगे कि आपका पाटनर आप से कितना प्यार करता है आज कि दिन उरत की डाल खाएंगे ता आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग फिरोजी रंग, लगी नमर आछ रने वाला है बात कोंगे अप करकरासी की करकरासीम चंद्रमान आज नौवे स्थान में विराजित है जिसके फलसुप आज आप अपने बातों को समाज में अच्छे ढंक से रख पाएंगे जिसके फलसुप आपके चाहने वालों की संख्या में विर्दी भी होगी अगर आप रातनीती से जुरे हुएं तो उसका भरपूर लाब भी आपको मिलेगा आपके संतान का सहीयोग आपको प्राप्त होगा कोई पुराना फसा हुआ रुका हुआ काम आपका पूरा हो सकता है सरकारी कारियों से आपको लाब मिलेगा आज आपको आपके मित्रों का सहयोग भी प्राप्त होगा आज आप मानसिक सांती का अनभव करेंगे लेकिन कुछ जातक किसी अग्यात भाय से आज परिसान भी रह सकते हैं व्यापार और धन की बात के चाहे व्यापार करते हो जौब करते हो आपके अधिनस्त करमचारियों का सहयोग आपको प्राप्त होगा किसी करेभी मित्री या सगे समंधियों की मदद से आपको व्यापार में लाब हो सकता है आज आपके व्यापारिक परतिदंदी आपको व्यापार में नुकसान पहुचाने की कोशिस कर सकते हैं लेकिन व्यापार में आपकी स्थिति अच्छी बनी रहेगी। जिन जातकों को मकान या गारी की तलास है, उनकी तलास पूरी हो सकती है, जुरा तक नोकरी कर रहे हैं, उनके लिए आज के नच्छा रहने वाला है। आफिस में कोई नई जीमेदारी आपको दी जा सकती है, आपके ट्रांसफर होने के योग भी बन रहे हैं। इससे वाद व्याद के स्तिति उत्पन हो सकती है, जिन और विवाही जातकों को साथी की तलास से उनकी खोज पूरी हो सकती है, आज किन दूद या दूद से बनी विचीए खाएंगे तापके लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज का सुब रंग, खाकी कलर लकी नमर छे रहने वाला है, बात केंगे सिंग रासी की, सिंग रासी मचंद्रमा आठमें स्थान में विराजित हैं, जिसके फ्लसुप आज आपको परिवार जनों का साथ मिलेगा, खास करके बरे भाईबानों से, माता पिता से भी कुछ आर्थिक सहयोग आपको मिल सकता है, परिवार क परिवार के सगे समंधियों से, परोशियों से, किनी किनी जातकों को कोई अच्छा दोस्त भी मिल सकता है, लेकिन किसी नए पर भरोसा करने से पहले, उसकी जांच जोरू करें, आज आपके जिद्दी रवय की वैसे आपको कुछ नुकसान हो सकता है, तो कल्पनाओं के पी आज किसी से पैसे उधार लेने से बिलकुल बचें, आज करज लिएगे पैसे आप जल्दी से चुकान नहीं पाएंगे, जुदा तक नौकरी कर रहे हैं, उनके सहकर्मियों के साथ उनके समन्द भी गर सकते हैं, आज आपके सहकर्मी, आपके बड़े परतितंदी भी सावि अपने समय को बरबात करने से बचें, समय का एक एक पल महतपूर्ण है, उस पल का लाप जो उठावें, अभी अपना ध्यान सिर्फ और सिर्फ अपने पढ़ाई परी लगावें, स्वास्त की बात के आज आपका स्वास्त अच्छा रहने वाल है, लेकिन आपको अपने खान रखना चाहिए, तले, भूने और मसाइदार खानों से दूर रहना चाहिए, प्रेम समंद की बात के जीवन साथी से हलकी नोगजों के बाद अच्छे समंद भी बनेंगे, आपको कोई पार्टनर भी आज मिल सकता है, लेकिन पार्टनर का चुनाव करने में साब्धान बढ़ दें, प्यार के जहार करने साथ बचें, आज के इन गुर अपने खाद पतात में सामिल करेंगे तो आपके लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज का सुब रंग हरारंग लकी नमर 3 रहने वाला है, बात करेंगे अप कञ्नियारा से की, कन्नियारा से हीम चंत्रमा आज सात्वी स्थान में विराजित है जिसके प्रसुब आज आप अपनी बातों को समाज में मजबूती के साथ रख पाएंगे आपके बच्चों के साथ आपका समय अच्छा बीतेगा कई माइनों में आज के नप के लिए चुनोतियों सुभरा रह सकता है आज अगर आपको जीवन का कोई बड़ा फैसला लेना हो तो किसी अनभवी लोगों की सलाह जोड़ लें आपके मन में आज कोई नाकारत्मक विचार आ सकते हैं जिससे आपका कारी भी प्रभावित हो सकता है आज आपकी बोली गई बातों को आपके परतितन्द्यों दोरा तोर मोर का पेस कि किया जा सकता है तो कुछ भी बोलते समिछ साब्धानी बढ़ते हैं किनी-किनी जातकों के उनके पिता के साथ समन्द भीगर सकते हैं तो यहां पर आपको सब्धानी निश्ची तरपर बढ़तनी चाहिए आज अगर घर से अपने बड़े का सिरवाद लेकर किसी काम के लेगी ओफिस या व्यापार में आपके सहकर्मियों के साथ आपका दिन अच्छा बीतेगा व्यापार और धनकी बात के तो व्यापार के दिश्टी से आज किन आपके लिए अच्छा रहने वाला है जो दो तक व्यापार करते हैं उन्हें व्यापार में लाब हो सकता है समा बढ़ेगा बात केंगे विद्यार्थी की आपको आज लक्ष की प्राप्ति के लिए ज्यादा मेहनत करने की आवज सकता है ज्यादा मेहनत करेंगे तो ही आपको सफलता की प्राप्ति होगी तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिल्कुल न रखें स्वास्त की बात के स्व परिवर्तन का मन भी आपका हो सकता है आज आप अपनी वानी की मधूरता से बहुत सारी कारियों को लिप्टा सकते हैं अगर आप अपनी वानी पर अंकुस नहीं लगाएंगे तो बहुत सारी लोगों के आकरोस का सामना आपको करना पर सकता है सासन और सत्ता के लोगों से कुछ सहयोग आपको मिल सकता है आपके परिवार की परतिष्ठा बढ़ेगी अगर कुछ नया कारी आरम करना चाहते हैं तो उसमें कुछ समस्या उत्मन हो सकती है मन में किसी प्रकार की चिंता भी रह सकती है व्यापार और धन की बात करें तो अगर कहीं आपके पैसे बकाया हैं तो वहां से पैसे वसूली की पूरी संभावना बन रही है पिछले कर्ज को आप चुका पाएंगे व्यापार में अगर कुछ लंबे समय से दिक्कतें चली आ रही है तो उसे खत्म करना अबाती आवस्यक हो गया है वरना इससे बहुत ज़्यादा हानी का सामना करना पर सकता है विद्यार्थी की बात करत आज आपका मन पढ़ाई में लगेगा लेकिन सफलता की प्राप्ती के लिए आपको और भी ज़्यादा मेहनत करने की जुरत है तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमें बिलकुल न रखें स्वास्त की बात कर जिन जातकों को जोनो का दर दिये गठिया से समन्दे समस्या रहती है उन्हें थोरे परिसानी का सामना करना पर सकता है आज आपको तनावपून वाताबन में रहने की सला बिलकुल भी नहीं दी जा रही है प्रेम समन्द की बात कर आज आज आपका पारिवारिक जीवन सुख में रहेगा जीवन साथी को समय दें और उसे समझें इससे आपके प्रेम समन्द में नई उर्जा का संचार भी होगा लेकिन प्रेम समन्दों में सोस समझ का आगे बर है किसी तीसरे व्यक्ति की वज़े से आपके प्रेम समन्दों में दरार रुदपन नहोंने दें आज के निगा गेहूं से बनी विच्छियां खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग ब्राउन कर लगी नमर चार रहने वाल है। आज आप अपने बच्छों की परहाई को लेकर चिंतित रह सकते हैं इसके लिए आपको अपने बच्छों की परहाई में रुची समझनी होगी। करने का मन भी आपका हो सकता है कुछ जातकों को सट्टे बाजी वगर ऐसे आज लाव भी हो सकता है। विद्यार्थी की बात करें विद्यार्थियों का मन जंचल रहेगा। अपने आपको सोशल मीडिया और मोगाल फोन से थोर दूर रखें। अब आपको अपने केरियर के प्रति सचेत हो जाना चाहिए। प्रति सब्रंग हरारंग लकी नमर छे रहने वाल है। उनके लिए आज के नच्छा रहने वाल है। व्यापार और धन की बात करें आज आप अपने साहस और प्राक्रम के बल पर अपने काड़ी छेत्र में स्तिती को सुधार सकते हैं। आपका आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा, यस और किरती में वर्धी होगी। आपके व्यापार में तेजी देखने को मिलेगा। अपने काम पर फोकस रहें इससे आपको फायदा होगा। नोकरी करने वाली जात्कों के अपने सीनियर अधिकारियों से आज मातभेद भर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको साब्धाने निश्ची तोर पर रखनी चाहिए। अपने फिजूल खर्चों पर नियंतन रखना चाहिए। विद्यार्थी की बातकेट विद्यार्थियों के लिए आज के दिन सिक्छा के छेतर में सुब फलों की प्राप्ती होगी तो डटकर बेहनत करें। स्वास्त की बातकेट जिन जातकों को जोरों का दर दिया, गठिया से समन्दी समस्या रहती है। उन्हें आज परेशानी का सामना करना पर सकता है। आज आपका ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहेगा। वियायाम करें योग करें इससे आपको स्वास्त में फायदा होगा। प्रेम समन्द की बातकेट आज आपके जीवन साथी के साथ किसी दूसरे के वज़ा से मतभेद उत्पन हो सकते हैं। कुछ भी ऐसा सोचने से पहले बातों को गहराई से जोर जाने। आज कि इन मसुर की डाल खाएंगे तब के लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सु प्राप्त होगा। दानी भी बढ़ते हैं। व्यापार ओ धन की बातकेट आज आपके केरियर में सफलता की प्राप्ती होगी। आज आप अपने विरुधियों पर विज़े प्राप्त कर पाएंगे। आर्थिक मामलों में सफलता की प्राप्ती होगी। परिवार के किसी वक्ति साबको धनला अब भी हो सकता है। जो आतक नोकरी करते हैं, उनको आफिस में ऐसे लोगों से साब्धान रहना चाहिए, जो उनके दोस्त तो हैं, लेकिन उनकी छवी विकारने की कोशिस करते रहते हैं। विद्यार्थी की बात के विद्यार्थियों के लिए आज के मिलादा रहने वाला है, पढ़ाई से आपका मन भटक सकता है। ऐसे हमें अपने लक्ष का ध्यान करेंगे तो आपको फायदा होगा। स्वास्ता की बात के तो आज आपका स्वास्त अछा रहने वाला है। चुस्ती और फूरती का अनभब करेंगे। लेकिन आपको मौस्मी विय्वारियों से सचेत भी रहना चाहिए। मौस्मी विय्वारियां किनी-किनी जातकों को परेसान कर सकती है। प्रेम समन्द की बात के तो आज आप जीवन साथी के साथ समय विताएं इससे आपको और आपके जीवन साथी को दोनों को अच्छा महसूस होगा आज के इंचांदी के बरतन में भुजन करेंगे तब के लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब्रम गुलावी रंग लगी नमर दो रहने वाला है बात केंगे कुमरासी की कुमरासी मिचंदरमा दूसरे स्थान में विराजित हैं जिसके प्रसुब आज आपका मन आत्मी स्वास से भरपूर रहेगा लेकिन मन में नकारत्मक विचार भी आ सकते हैं छोटी मोटी परेशानिया आएंगी उन परेशानियों पर विजय प्राप्त करने की कोशिस करें कुछ नई विचार आपके लिए फायदे मन भी साबित हो सकते हैं आज अगर आप किसी की मदद करते हैं तो उसका फायदा आपको भी कहना कही मिलेगा बिना जांच परता लिए किसी व्यविसाय या कानूनी जस्तावेच पर हस्ता अक्षर तो बिल्कुल भी ना करें इससे आप मुस्किलों में आगे चलकर परश सकते हैं व्यापार और धन की बातकर आज आपको व्यापार में लाब होगा व्यापार में जो भी आपके परतिदंदी हैं उन पर आप विजय प्राप्त कर सकते हैं जूरा तक नोकरी कर रहे हैं उनके लिए आज के अच्छा रहने वाला है आपके सीनियर या बॉस आपके कारी से प्रभावित हो सकते हैं लेकिन आपको सलाह दी जाती है कि अपने बॉस के सामने खुद की पैर भी ना करें इससे निगेटिव प्रभाव पर सकता है विद्यार्थी की बातकेद प्रतिउक्ता परिछा की तैयारी करने वाली विद्यार्थी अपने दिड़ इच्छा सकती से लक्ष को प्राप्त कर सकते हैं तो अपने पढ़ाई पर ध्यान दें स्वास्ता की बातकेद आज आपको मौसमी विवानियों को लेकर सतरक्ता रखनी चाहिए आपकी सारेरिक और मांसिक विवानी की जर आजा दुख हो सकता आपका व्यायाम करें खुली हवा में टालें आपके स्वास्त के लिए अच्छा रहने वाला है प्रेम समन की बातकेद अपनी बाते हैं अपने जीवन साथी पर थोपने से आज कलह की स्थिती उत्पन हो सकती है अपने जीवन साथी को बड़ावा का अधिकार दे इससे आपके समन मधूर बने रहेंगे आज की इन हरी सब्जियां खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब्रंग आसमानी रंग लखी नमर बारा रहने वाला है बात करेंगे मीन लासिकी मीन लासिम चंद्रमा आज पर्थामस्थान में विराजित हैं जिसके प्रसुब आज आपको आपके दोस्तों का सहयोग प्राप्त होगा आज कोई भी निर्ने भावकता वसनाले ऐसे निर्नेयों से आप परिशानी में पर सकते हैं बेरोजगार जातकों को रोजगार की प्राप्ती होगी आपको आज भागे का साथ भी मिलेगा परिवार के किनी दो सोदस्यों के बीच मरमोटाव बढ़ सकता है मगर आज पूरे परिवार के साथ किसी धार्मी कारे के योग भी बन सकते हैं आज आपको आपके सहकर्मियों का सहयोग प्राप्त होगा लेकिन ध्यान रहे वह आपके काम का केड़िट भी लेने का प्रियास करेंगे आज किसी सुनी सुनाई बातों पर आँख मूंद कर भरसा ना करें सचाई को पर्खें तब ही आगे बढ़ें व्यापारो धन की बात के तो व्यापारियों को आज कोई भी निर्णे बहुती सोस समझ कर लेना चाहिए किसी अचानक साय चुनोतियों का सामना आपको करना पर सकता है तो उसके लिए पहले से ही सचेत रहें अगर कहीं निवेस करने का मन बना रहें तो एक बार अनभवी लोगों की सलाह जोड़ ले कज लेने से बिल्कुल बचे विद्यारथी की बात के तो आज आपका मन परहाई में लगेगा आप जिस लक्ष की प्राप्ति चाहते हैं उसके लिए अच्छी योजना बना कर करी मेहनत करें सफलता मिलेगी आपको स्वास्त की बात के तो आज आपको अपने स्वास्त के परति सजेत रहना चाहिए जिन जातकों को high or low rate pressure की सिकायत रहती है वह आज अच्छा महसूस करेंगे प्रेम समन्द की बात के तो आज आज आपके जीवन साथी के साथ आपकी नोगजों भी हो सकती है बात में सब कुछ ठीक भी हो जाएगा और विवाहि जातक प्रेम समन्द में कोई भी निया रिस्ता बनाने से पहले आज सामने वाले को जोर परखे आज आपके प्रेम समन्द में किसी प्रकार की चिंता उत्पन हो सकती है आज किन केला खाएंगे तब के लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंगहरा रंग लखी नमबर रहने वाला है साथ तो मित्रों यह देत थाज के 12 रासी का रासी फल अब जानाते हैं आज का सुब समय आज का सुब समय यान की करी काल शुब ह के नौ बजकर अठाईश मेच लेकर दिन के दसबच कर सेंटालीस मिर्तर रहने वाले है इस समय में कोई है शट्राममटर काद्री आप आराम कर सकते है अज का सुब समय यानिकी राह कॉल रहने वाय जीरे का एक दो लांखा कर भी याताराम करेंगे किसी नए कारी को करेंगे उसमें आपको सबलतार लगेगी तुम तो यह तो थाज का संपूर्ण रासिपल कल के संपूर्ण रासिपल के लिए धर्मसिक्षा के साथ अब देखते रिए धर्मसिक्षा जैमा तबी